ऐश्वर्या तेज प्रताप मामले में misa bharti की अब एंट्री हो चुकी है। misa bharti बिना बोले रह नहीं सकती, तो कैसे ये अनुमान लगाया जाए कि जब ऐश्वर्या और राबड़ी की तीखी नोकझोंक होती होगी तो उसमें मीसा फंसती नहीं होगी, पड़ती नहीं होंगी। इन्होंने जिस तरीके से पूरे घर को बर्बाद किया, ये ऐश्वर्या के दुख का बड़ा कारण बन गया। लालू फैमिली के ड्रामा में एक बार फिर भाषा की मर्यादा खत्म हो गई। समधन पर साधा निशाना समधी ने तो बेटी ने संस्कार पर सवाल ही उठा दिए। राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेटे tej pratap yadav और ऐश्वर्या के तलाक मामले में दोनों परिवारों का झगड़ा भाषा के निचले स्तर पर गिरता दिख रहा है। बीते दिनों ऐश्वर्या के पिता ने अपनी समधन rabri devi के लिए आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया तो लालू की बेटी राज्यसभा सांसद misa bharti कैसे रुक सकती थी। उन्होंने ऐश्वर्या के पिता चंद्रिका राय के संस्कार पर सवाल उठाए, साथ ही कहा कि उनका और उनके पूरे परिवार का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। इस पर चंद्रिका राय ने मीसा को झूठा आरोप लगाया और झूठ बोलने वाली बताया। इस बीच लालू प्रसाद यादव और चंद्रिका राय के परिवारों के झगड़े के बीच लालू परिवार की बहू ऐश्वर्या के सामान सड़क पर पड़े रहे। ऐश्वर्या की सास rabri devi ने सामान बहू के मायके भेज दिया, जिसे लेने से ऐश्वर्या के पिता चंद्रिका राय ने इनकार कर दिया। ये सामान फिलहाल पटना के शास्त्री नगर थाना में पड़ा हुआ है। लालू प्रसाद यादव ने बेटे tej pratap yadav की शादी धूमधाम से की थी। उस वक्त उन्होंने बहू ऐश्वर्या की खूब तारीफ की थी और तारीफों में कसीदे गढ़े थे और कहा था कि घर में लक्ष्मीनिया बहू आई है। फिर पति तेज प्रताप संग ऐश्वर्या की वो तस्वीर भी वायरल हुई जिसमें दोनों एक साथ साइकिल पर सवारी करते दिखे। दोनों के जीवन में सब कुछ ठीक लग रहा था कि अचानक एक दिन भूचाल आ गया। तेज प्रताप ने शादी के छह महीने के भीतर ही तलाक का मुकदमा दायर कर दिया। तलाक के इस हाई प्रोफाइल मामले में शुरुआती दौर में ऐसा लगा कि तेज प्रताप को परिवार का समर्थन नहीं मिल रहा है। नाराज तेज प्रताप ने पिता लालू से रोते हुए मुलाकात की और घर छोड़ मथुरा वृंदावन की राह पकड़ ली। इसके बाद वे तलाक की सुनवाई के दिन ही पटना लौटे, लेकिन कभी घर नहीं गए। तब से तेज प्रताप अपनी मां rabri devi का घर छोड़कर अलग बंगले में रहने लगे। इस बीच बहू ऐश्वर्या अपनी सास rabri devi के सरकारी आवास में ही रह रही हैं। बताया जा रहा था कि तेज प्रताप की शर्त थी कि वे तब तक मां के बंगले में नहीं लौटेंगे जब तक ऐश्वर्या वहां से जाएंगी नहीं। और एक दिन ऐसा भी आया कि ऐश्वर्या को rabri devi ने वहां से निकाल दिया। लेकिन सवाल बड़ा है कि इन सब के बीच में misa bharti क्यों पड़ रही हैं और इनकी एंट्री से लगातार हड़कंप मच रहा है। misa bharti की एंट्री को आप किस तरीके से देखते हैं लालू परिवार में, इस पर दीजिए अपनी राय। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया के लिए शशि प्रिया सिंह की रिपोर्ट।
next9news bhojpuri के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।